Welcome back friends to my YouTube channel The Himalayan Guru दोस्तों आज हम डिसकस करने जा रहे हैं एक Australian crypto project जिसका नाम है Aussie Digital दोस्तों ये project बहुत बढ़ा है काफी सारे features इस पूरे project में हैं जिन्हें हम समझेंगे इसी की official website aussiedigital.io से और इस video को आपको end तक जूर वाच करना है तभी आप इस crypto project को समझ पाएंगे और इससे बहुत सारा फायदा profit और अच्छा खासा मुनाफ़ा भी ले पाएंगे तो ये दोस्तों शुरू करते हैं इस पूरे project को जिसका नाम है Aussie Digital a new data-driven equity blockchain अब दोस्तों एक चीज़ देखने लाए कि यहाँ पर ये भी है कि नया project है और इस पूरे project में बहुत सारे features भी हमे मतलब यहाँ पर blockchain technology की मदद से बहुत सारी चीज़ों को use किया गया है उनका उपयोग में उनसे लाया गया है और वहाँ पर इस पूरे project को बनाया गया है Aussie Digital Simplify How Small Business Go Online Powered By A Blockchain Enabled Digital Token This Platform Has Digital Marketing Tools To Help Retailers Become E-Tailers यानि कि यहाँ पर आप अगर यह चोटे मोटे वेपारी है चोटी आपकी कोई दुकान है तो आप यहाँ पर blockchain enabled digital token और इसके साथ साथ इस पूरे marketing tools को use करते हुए इस project से जुड़के अपने business को एक अलग level पर लेके जा सकते हैं जैसा यहाँ पर यह बता रहे हैं अब इसके साथ दोस्तों देखने वाली बात यह भी है कि पूरे project में बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर लाया गया है जिसमें मैं आपको बताता हूँ आपको यहाँ पर एक ऐसा exchange प्रवाइड किया जाएगा जिसे आप यूस करके easily direct अपने बायर से connect हो सकते हैं direct आप वहाँ पर उन लोगों से मिल सकते हैं जो यहाँ पर transactions कर रहे हैं और यहाँ पर किसी भी middleman या intermediaries की आपको जुरूरत नहीं पढ़ने वाली है यानि कि एक ऐसा exchange जहाँ पर buyers और sellers directly एक दूसरे से मिल पाएंगे बिना किसी बिचो लिएगे जैसा है कि इस पूरे exchange में आपको देखने को मिलेगा simplifying crypto trading और यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर उनने security, customer support, fees जो की काफी कम है supported chains यानि कि multiple blockchains में इन्हें support दिया गया है ease of use बहुत ही easy friendly user face है payment methods जो है वो भी काफी secure है और आप उसे easily use कर पाएंगे यानि कि यहाँ पर आपको multiple features दिये जा रहे है इस पूरे exchange में जो की again बता रहे है delivering a seamless crypto trading experience both in desktop and in mobile applications यानि कि आप दोनों ही format में इसे यहाँ पर use कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों बात की जाए tradez e-commerce की tradez e-commerce दोस्तों यहाँ पर एक ऐसी website है जहाँ पर आप अपनी पसंद की चीजों को buy कर सकते हैं e-commerce की website जैसा कि आप देख पाते है flipkart amazon है so tradez is an e-commerce platform that is specifically designed for small business owners to take the retail shop online into no time and low cost platform is fully loaded with a range of digital marketing tools along with a business to business trading ecosystem जिसकी यह बात कर रहे हैं making shopping easy redefining selling and shopping जिसकी आप देख पा रहे है mobile applications और desktop दोनों पर यह आप इसे use कर पाएंगे तो इस हिसाब से यहाँ पर इनका second जो बहुत बड़ा aspect है वोच इस tradez e-commerce है पहला इनका होता है trade do trading exchange दूसरा आगे है tradez e-commerce और दोस्तों तीसरा है chatz social media a feature of social lives on chatz, Aussie is digital built in social media world, a next gen social media channel, chatz enables sellers and buyers to interact, connect and transact तो यहाँ पर आप देखेंगे आप यहाँ पर इन पूरे portal को use करते हुए आप अपने business को आगे बढ़ा सकते हैं, नए friends बना सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर इस platform की मदद से आप कर सकते हैं और अपने इस business को promote करते हैं आप काफी आगे भी जा सकते हैं तो इस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर चैटजी का भी याद किया गया है चैटजी क्योंकि एक अपने आप में ऐसा platform है जो buyers और sellers को directly एक दूसरे से connect कर देता है ताकि दोनों ही एक दूसरे की help से एक दूसरे के साथ ग्रो हो सकें आपने business को आगे लेके जा सकें इसके साथ दोस्तों इनका reward programs भी है Aussie Digital is built on the belief that the experience of shopping and selling on this next generation e-commerce ecosystem must be rewarding in every sense of the word rewards reloaded rewarding experience यानि कि आप इन सारे चीज़ों को use करते हुए इनकी जो community है, e-commerce platform है, applications है, trading exchange है उन सब को use करते हुए आप यहाँ पर reward program पा सकते हैं आप eardrop ले सकते हैं आपको यहाँ पर multiple options है आप कैसे भी यहाँ पर easily rewards ले सकते हैं और जैसा कि मैं आपको कहा कि जब आप इनके platform को use करेंगे तब आपको भी वहाँ पर बहुत सारे discounts मिल जाएंगे जब इस पूरे project में दोस्तों आपको तीन तरह की token देखने को मिलेंगे जिसमें सबसे main token जो है जिसे AUD coin कहा जाता है यह इनका main token है जब भी यहाँ पर आप इस AUD coin को buy करते हैं और आप जब इसे buy करेंगे तो आपको यहाँ पर दूसरे token as a bonus मिल जाएंगे जिसमें AUDE token है और दूसरा AUDB token है आप इसे staking कर सकते हैं आप यहाँ पर इसे दूसरे भी transaction easily कर पाएंगे और इनी तीन tokens के मादियम से इस पूरे ecosystem को चलाया जाएगा और यहाँ पर जो आपकी trading website है जो आपका trading exchange है जो आपका e-commerce है जो आपका social media handles है जो आपके rewards है वो सारे के सारे काम यहाँ पर इसी tokens और इसी coins के मादियम से आपको होने वाले हैं आप इनी चीज़ों को यहाँ पर यूज़ करके कर सकते हैं तो अगर हम देखेंगे पूरे ecosystem में powered by an ERC20 digital token known as AUD coin to powered by a combination of cryptocurrency known as AUD तो यानि कि OC digital का जो main currency है जो main token है उसे AUD coin कहा जाता है आप यहाँ पर इस चीज़ को भी check कर सकते हैं जिसमें आप AUD coin का use करते हुए exchange में, e-commerce में और business to business के लिए आप use कर सकते हैं staking के लिए use कर सकते हैं, physical stores के लिए, rewards के लिए, advertising के लिए, social media के लिए हर जगे आपको AUD coin ही देखने को मिलेगा और इसी के चलते सारे project में इसको use किया जाएगा road map की बात की जाए, 2016 में AUD coin और उसका ecosystem लाया गया था idea conceived किया गया था, market research की गई थी, 2017 में blockchain को लाने की बात की गई थी e-commerce social media को establish किया गया था, platform testing शुरू की गई थी, वैसे ही 2018 में seed funding complete हुआ था 2019 में staking program शुरू किया गया था, फिर 2020 और 2021 में थोड़ा slow रहा क्योंकि covid आ चुका था, 21 में से relaunch किया गया, burn function add किये गए, 22 में launch of social media उसके साथ launch two new token जिसमें AUDE token, AUDB token लाए गये थे, 2022 के second quarter में यहाँ पर तीनो coins की updates लाए गयी थी, और यहाँ पर trade do exchange लाए गया था, वैसे ही, 3rd और 4th quarter में भी काफी सारी चीज़ें की गई थी, इसमें उन्होंने social media website chatzy को लाया गया था, वैसे ही, 2022 इस साल के first quarter में sales को restart किया गया, AUDB airdrops, जैसा कि मैंने आपको बताया, वो शुरू कर दिये गए है, बीटा launch of trade z e-commerce लाया गया है, trade z payment begin with our native token, listing of AUD, trade do exchange withdrawal start किये गये हैं, वैसे ही, 2023 के second quarter में आपको new payment gateway additions मिल जाएंगे, new features, updates on chat z, new seller registration on trade z की बात की गई है, आप यहाँ पर staking कर सकते हैं, when you stake your AUD coins on our trading platform, you will earn more than 10% extra on your investment affiliate, यानि कि अगर आप इससे जुड़ते हैं, affiliations लेते हैं, our affiliates get their bonuses paid directly to their account, moreover, the affiliates will not need to buy our coin for claiming their bonuses, यानि कि आप बिना किसी तरह से coin और token को बाय किये, बिना यहाँ पर इनके साथ भी affiliation ले सकते हैं, अगर आप staking में ज़्यादा interest रखते हैं, तो आपको यहाँ से भी सारी help और guidance मिल जाएगी, और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि the staking limit is now just $10, earned 10% in every 30 days, Aussie Digital has dropped the minimum stake to 1000 AUD coin, that's just $10, so if you are a new member, you will have to buy only a small amount to test the effectiveness of the staking program, यनि कि आप $10 से भी यहाँ पर staking लगा सकते हैं, शुरू कर सकते हैं, और इन सभी platform का use करते हुए आप भी profit ले सकते हैं, आप चाहें तो इस program से भी जुड़के यहाँ पर इन चीज़ों को भी समझ सकते हैं, दोस्तों पूरे AUD coin की जो total supply है और max supply है वो 25 billion है, 25 billion में से 60% जो है वो crowd sales के रखा हुआ है, 5% अगर देखा जाए तो advisors के लिए है, 5% bounties, 10% reserve, 20% Aussie Digital team के रखा गया है, all unsold tokens will go back to the community through our staking program, यानि कि अगर कोई भी tokens unsold रहे जाते हैं, तो staking program के माधनिम से उनको community में दे दिया जाएगा, team members की बात की जाए तो यहाँ पर इनके founders, co-founders, project managers, बहुत सारे दूसरे team members भी आपको देखने को मिल जाएगी, उनकी details भी मिल जाएगी, partnership, collaborations भी आपको देखने को मिल जाएगी, address इनका यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है, Aussie Digital LSE, new horizon building, ground floor, 3.5 miles, Philly Westby, Goulson Highway, Belize City, Belize, Aussie Digital, Private Limited, Australian, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, contact details, उनके social media handles भी आप चेक कर सकते हो, जैसा मैं बता रहा हूँ, this is the official social media handle of Aussie Digital, are you an e-tailer who is sick of paying large fees to greedy e-commerce marketplace, join tradezy.io for almost zero fees, this is what they have claimed and they have mentioned in their official Twitter handle and as per their recent tweets, greetings AUD community, we hope this message finds you well, we wanted to take a moment to thank every one of you who participate in a recent AUDB airdrop event, your enthusiasm and support for our project have been truly humbling, यानि कि जैसा कि मैं आपका हा, यहाँ पर जो airdrop है, इनका जो शुरू किया गया था, अभी उसे close कर दिया गया, just एक घंटा पहले इसे close किया गया है, तो जो इन्हों ने अभी अपना airdrop शुरू किया था, बहुत ही कम समय में उसे close कर दिया गया, अगर हम देखेंगे, यहाँ पर बता रहे हैं कि we are pleased to announce that the airdrop has now closed and we have reached our maximum capacity of participants, we appreciate all the efforts you put into joining and being part of a growing community, जो इनका airdrop शुरू किया गया था, वो close हो जुगा, क्योंकि उनके पास जतने भी maximum capacity थी participants की और fulfill हो चुकी है, इस हिसाब से कुछ और tweets यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जहाँ पर बता रहे हैं कि AUD coin has been listed on coins, बिट पर आपको देखने को मिल जाएगा, और कुछ updates और कुछ information आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आप चाहें तो इस two trends जुड़के भी चीज़ों को चेक कर सकते हैं, बात की जाए coin market cap की, AUC digital is the project name, AUD coin is the official coin, rank 5095, 389 की watch list है, current price Indian rupees में 0.8229 है, rise by 1.10%, max supply 25 billion है, circulating supply update नहीं होई है, तो यहाँ पर reflect नहीं हो रही है, live chart देखते हैं, तो यहाँ पर काफी अच्छा chart देख रहा है, यहाँ पर अच्छी खासी growth देखने को मिल रही है, लोगों ने का trading भी देखने को मिलता है, काफी पराना project है, और इस पर काफी लंबे समय से काम किया जा रहा है, तो सीधी सी बात है, यहाँ पर community भी इस चीज़ को समझती है, और लोग जो इस से जुड़ रहे है, वो भी इसके multiple platform का use करते हुए फायदा ले रहे है, yesterday's change 3.34% के हिसाब से rise है, all time high 9 गंटे पहले 0.8249 गया था, all time low एक दिन पहले 0.7966 था, rise by 3.37% आज कि हिसाब से, औसी digital ROI देखी जाए तो 0.22% के हिसाब से गिरावट में है, यानि कि इस पूरे project में अगर देखा जाए दोस्तों, तो क्योंकि just CMC पर launch हुआ है, तो हो सकता हमें हलकी से spike देखत करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि आप आज भी buy कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही कम price में, मतलब आप समझी अभी, एक रुपया भी नहीं पहुचा हुआ है, तो यानि कि आप इसे easily buy कर सकते हैं, लेकिन उतना ही buy करने जीसा कोने पर गम ना हो, और अपने financial advisor से सलाज जरूर ल volumes और जो इसके sell और buy orders भी यहां पर देखने को मिल जाएंगे, तो इसे सबसे आप इसे यहां पर भी check कर सकते हैं, हाला कि coins bit पर भी available है, आप चाहें तो coins bit पर भी इसे check कर सकते हैं, वहां से buy कर सकते हैं, buy करने के लिए बहुत easy है, आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, जो guide दी, उस guide को follow करने, आप यहां से भी इसे buy करने की सीख सकते हैं और समझ सकते हैं, तो दोस्तों जिस बात को मैं बता रहा था आपको airdrop को लेके, तो इनका जो airdrop है, as of now airdrop इनका भी close हो चुका है, क्योंकि close just अभी एक घंटा पहले ही हुआ है, में भी हो सकता है कि जो इन्होंने set target रखे हैं, उसके हिसाब से party spends यहां पर आ चुके हो, क्योंकि काम जो दिया था करने के लिए airdrop के लिए बहुत ही simple था, तो सीधी सी बात है, कोई भी free का जो token से छोड़ना नहीं चाहता है, तो आप चाहें तो इस पूरे इनके ecosystem से, इनके social media handle से जुड़क को मिल सकता है, तो दोस्तों एक हलका सा overview मैंने आपको दिया पूरे project के बारे में, उस पूरे crypto जो की OC, डिजिटल ऑस्टिले का project है, तो I believe आपने इस project में अगर निवेश करना है, तो सोस समझ के निवेश कीजिएगा, और उतना ही कीजिए जिसका कोई आपको गम ना हो, ब आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया है, तो channel को support कीजिएगा, वीडियो को share कीजिएगा, thanks for watching my video, have a great day, bye.